आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कीमा पुलाव, वो भी बिना कीमा के। तो आप मेरी वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा। और ये ऐसी रेसिपी है जिसे आप एक बार बनाइएगा तो आप बार बार बनाना चाहेंगे और आप चाहोगे कि आप इसे रोज़ बनाकर खाएं। तो आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल Ghar ka Zaika withkhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और पैन में ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे ऑनियन। ऑनियन को हमें फ्राई करना है। तो हम इसमें ऑनियन ऐड करते हैं और ऑनियन को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब मैं इसे एक प्लेट पर निकाल लूँगी और इसे किसी छन्नी की हेल्प से पूरी तरह से छान लूँगी। अब हम उसी ऑयल में ऐड करेंगे सोयाबीन मसाला, जो कि नॉर्मल मसाला के साथ कोटिंग किया हुआ है, और इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये भी गोल्डन ब्राउन हो गया और मैं इसे भी प्लेट पर निकाल लेती हूँ। फिर हम उसी ऑयल में थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी जब गर्म हो जाए तब हम इसमें छौंक लगाएंगे और ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा।
फिर हम इसमें ऐड करेंगे जिंगल और गार्लिक कुटा हुआ और इसे भी एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे या फिर जब तक इससे खुशबू आने ना लगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे स्लाइस में कटा हुआ अनियन और इसे एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। जब एक दो मिनट हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो और इसे जल्दी कुक करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट और फिर इसे कवर कर कर एक दो मिनट के लिए हम कुक करेंगे। एक दो मिनट कुक करने के बाद हम कवर को हटाकर इसे और अच्छी तरह से चलाते रहेंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से कुक हो जाए। मैंने आपको कहा है ना, मैं आपको बता रही हूँ कीमा पुलाव, वो भी बिना कीमा के। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ कीमा की जगह पर वेजिटेरियन कीमा, और वो है, वेट कीजिए मैं आपको बताती हूँ, और वो है सोयाबीन का कीमा। मैंने यहाँ पर सोयाबीन को पानी में नमक के साथ बॉईल कर लिया है और मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है और मैं इसे पैन में ऐड करूँगी और एक दो मिनट के लिए कुक करूँगी। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो अगर आप इसे एक बार अपने घर पे बनाइएगा तो आप नॉन वेजिटेरियन होना भूल जाइएगा और आप इसे बार-बार बनाएंगे। तो फिर मैं इसमें ऐड करूँगी मसाला, और मसालों में मैंने यहाँ पर लाल मिर्च और हल्दी और ये कटोरी में पिसा हुआ मसाला है जो कि मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी।
तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और सॉरी और सॉरी मैंने इसमें नमक डालना भूल गई थी, तो मैं इसमें नमक ऐड कर लेती हूँ और फिर इसे पैन में ऐड करूँगी और एक दो मिनट के लिए कुक करूँगी। और फिर इसमें किशमिश ऐड करूँगी और इसे चलाऊँगी एक दो मिनट के लिए। और सारे इंग्रेडिएंट्स को अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक सीक्रेट मसाला, जो कि हमारे कीमा पुलाव को और भी मज़ेदार और जायकेदार बना देगा। तो वो है गरम मसाला और मैगी मसाला। ये मैगी मसाला को आप एक पैकेट पूरा ऐड कर दीजिएगा, इससे ये बहुत ही जायकेदार लगेगा खाने में। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसे कवर कर एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे, जबकि जब तक ये तेल ना छोड़ दे तब तक। मैंने यहाँ पर लौंग के साथ चावल को कुक कर लिया है 80% तक। आप भी नमक और लौंग के साथ ही चावल को कुक कर लीजिएगा 80%। और मैं इसे साइड में रख देती हूँ। देखिए इसका कलर कितना खूबसूरत आया है, क्योंकि Ghar ka Zaika with khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब मैं इसमें चावल को चारों तरफ से फैला दूंगी ऊपर से।
फिर हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए सोयाबीन, बिरयानी मसाला, फ्राई किए हुए अनियन, किशमिश, ग्रीन चिल्ली। मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ केवड़ा जल। अगर आपके पास केवड़ा जल नहीं है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। फिर इसमें चारों तरफ से घी ऐड कर दूंगी और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर या फिर बिरयानी मसाला और ग्रीन चिल्ली। और थोड़ा सा बिरयानी मसाला। अगर आपके पास बिरयानी मसाला नहीं है तो आप गरम मसाला का भी यूज कर सकते हैं या फिर मैगी मसाला का। और फिर इसे कवर कर कर 15 मिनट के लिए धीमी आंच पर कुक करेंगे। 15 मिनट हो गया। अब मैं इसे कवर हटा कर दिखाती हूँ। यह कितना खूबसूरत लग रहा है ना देखने में, लग रहा है इसे अभी ही खा जाए, बट थोड़ा इंतज़ार करना होगा। तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो चलिए इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। और बाकी को कवर कर कर साइड में रख देते हैं।
और इसे गार्निशिंग करेंगे हम फ्राई किए हुए अनियन, किशमिश और ग्रीन चिली और साथ में थोड़ा सा सलाद के साथ। ऊपर से ग्रीन चिली रख देंगे। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म आपके लिए कीमा पुलाव। तो आप इसकी रेसिपी के सारे इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए जो कि ये हैं। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है। तो मैं इसे आपको टेस्ट कर कर बताती हूँ कि ये कैसा बना है। तो चलिए इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। कभी आपने ग्रीन चिली सॉस के साथ खाया है बिरयानी या पुलाव? नहीं तो आप एक बार ज़रूर खाइएगा, मैं आपको सजेशन देती हूँ। ये बहुत ही डिलीशियस लगता है खाने में। यकीन मानिए ये बहुत ही टेस्टी बना है। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार अपने घर पर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आई होप आपको मेरी कीमा वाली रेसिपी की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट कर कर बताएं कि हम आपके लिए क्या बनाएं। और सबसे ख़ास, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को। प्लीज़ सपोर्ट मी, मैं एक छोटे से शहर से हूँ तो मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ Bharat. Thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR.